व्याज जी कहते हैं, सूच जी का यह बचन सुनकर वे सभी महर्शी बोले, आप हमें बेदान्सार सर्व रूप अदुद्ध शिव पुराण की कथा सुनाईए। सूच जी ने कहा, आप सभी महर्शी गंड रोकशोक से रहित, कल्याण में भगवान शिव का इस्मरन करके, पुराण प्रवर्शिव पुराण की, जो बेद के सार्थ अत्त्व से प्रगठ हुआ है, कथा सुनिये, शिव पुराण में भक्ति ग्यान और वैराग्य इन तीनों का पृति पुरुवक गान किया गया है, इस बर्तवान कर्प में जब श्रिस्टी कर्म आरंब हुआ था, उन दिनों छे कुलों के महर्शी परस पर बाद विबाद करते हुए कहने लगे, अमुक बस्तु सबसे उत्क्रिस्ट है और अमुक नहीं, उनकी इस विबाद ने अत नए भरी बाणी में कहने लगे, प्रभु आप संपूर्ण जगत को धारन पोशन करने वाले, तथा समस्त कारणों के भी कारण है, हम यह जानना चाहते हैं कि संपूर्ण तत्वों से परे पूरान पुरुष कौन है, ब्रह्मा जी ने कहा, जहां से मन सहित बाणी उन्हें पाकर लोट आती है, तथा जिन्ह में ब्रह्मा, विश्नु, रुद्र और इंद्र, आदि से युक्ती है संपूर्ण जगत, समस्त भूतों एवं इंद्रियों के साथ पहले प्रगट हुआ था, वे ही देव, महादेव सर्वग्य एवं, संपूर्ण जगत के स्वामी हैं, रुद्र, हरी, हर तथा आने देवेश्वर सदा उत्तम भक्ती भाव से उनका दर्शन करना चाहते हैं, भग्वान शिव में भक्ती होने से मनुश्य संसार बंधन से मुक्त हो जाता है, देवताओं के कृपर प्रसाथ से उन्हें भक्ती होती है, और भक्ती से देवता का प्राप्त होता है ठीक उसी तरह जैसे यहां अंकुर से बीज और बीज से अंकुर पैदा होता है इसलिए तुम सब महर्शी भगवान प्षंकर का क्रप्रा प्रशाद प्राप्त करने के लिए भूतल पर जाकर वहां सहस्तरों वर्षों तक चालू रहने वाले एक विशाल य यगपती भगवान श्रीव की क्रपा से वेदोक्त विद्या के सारभूत साध्य साधन का ज्यान होता है श्रीवपत की प्राप्ती ही साध्य है उनके सेवा ही साधन है तथा उनके प्रसाज से जो नित्यनैमेतिक आदी फलों की ओर से निहस्प्राय होता है बही साधक है वे वही परमेश्वरपत की प्राप्ती होती है वही सालोग के आधी के क्रम से प्राप्त होने वाली मुक्ती है उन उन पूर्शों को भक्ती के अनुसार उन सब को उत्कृस्ट फल की प्राप्ती होती है उस भक्ती के साधन अनेक प्रकागे होते हैं जिनका साक्षात महेश्वरजी ने प्रतिपादन किया है। उन में से सार भूत साधनों को संचिप्त करके मैं बता रहा हूं। कानस भगवान के नाम गुण और लेलाउ का श्रवण वानी द्वारा उनका कीरतन तथा मन के द्वारा उनका मनन इन तिनों को महान साधन कहा गया है। तातपरी यह है कि महेश्व का श्रवन कीर्टन और मनन करना चाहिए यह शुर्तियों का वाक्य हम सब के लिए प्रामान भूत है इसे साधन से संपून मनुरतों की सिध्धी में लगे हुए आप लोग परम साधे को प्राप्त हों लोग प्रत्यक्ष बस्तों को आग से देखकर उसमें प्रवत्त होते हैं परन्तु जिन बस्तों का कहीं भी प्रत्यक्ष दर्शन नहीं होता है उसे श्रवनेंद्रियों द्वारा जान सुनकर मनुष्य उसकी प्राप्ती के लिए चेस्टा करता है अतह पहला साधन श्रवण ही है उसके द्वारा गुरु के मुख से तत्व को सुनकर श्रेष्ट बुद्धी वाला विद्वान पुरुष अन्य साधन कीर्तन एवं मनन के सिद्धी करे क्रम शह मनन पर्यंत इस साधन की अच्छे तहरे से साध्धा कर लेने पर उसके द्वारा सालोग के आदी के क्रम से धीरे धीरे भगवान शेव का संयोग प्राप्थ होता है पहले सारे अंगों के रोग नस्थ हो जाते हैं फिस सब प्रगार का लौलिक आनंद भी विलिन हो जाता है भगवान शंकर की पूजा, उनके नामों के जब तथा उनके गुन, रूप, बिलास और नामों का युक्ति परायन चित की दुवारा जो निरंतर परिशोधन या चिंतन होता है उसको ही मनन कहते है वहप महेश्वर की क्रपा द्रस्टी से उपलब्ध होता है उसे समस्र श्रेष्ट साधन में प्रधानिया प्रमुख कहा गया है सूज जी कहते हैं मुनीश्वरो, इस साधन का महत्व बताने के प्रसंग में मैं आप लोगों के लिए एक प्राचेन ब्रतांत का वर्णन करूंगा सो उससे ध्यान दे कर आप लोग सुने पहले की बात है पराशर मुनी के पुत्र मेरे गुरू ब्याज जी सरोसती नदी के चुंतर टट पर तपस्या कर रहे थे एक दिन सूरी तुल्द तेजस्पी बिमान से यात्रा करते हुए भगवान सनत कुमार अकस्मात बहां पहुँचे उन्होंने मेरे गुरू को वहां देखा बिध्यान में मगन थे उससे जगनेक पर उन्होंने ब्रह्मा पुत्र सनत कुमार जी को अपने सामने उपस्थित देखा देखकर वे बड़े वेग से उठे और उनके चरणों में प्रणाम करके मुनी ने उन्हें अर्ग दिया और देवताओं के बैट ने योग आसन भी अर्पित किया तब प्रसन्य हुए भगवान सनत कुमार बिनीद भाव से खड़े हुए व्यास जिसे गंभीर वानी में बोले मुनी तुम सत्य बस्तू का चिंतन करो बह सत्य पदार्थ भगवान शिव ही है जो तुम्हारे साक्षातकार के विशय होंगे भगवान शंकर का श्रवन कीर्टन मनन ये तीनों महत्व साधन कहे गए हैं ये तीनों ही बेज संबत हैं पूर्व काल में दूसरे दूसरे साधनों के संब्रह में पढ़कर भगवान नंदिकेश्वर वहां आए उनकी मुझे पर बड़ी दया थी वे सबके साक्षी तथा शिवगणों के स्वामी भगवान नंदिकेश्वर मुझे इसने हैं पूर्वग मुक्ती का उत्तम साधन बताते हुए बोले भगवान शंकर का श्रवण कीर्टन और मनन ये तीनों साधन बेद संबत है और मुक्ती के साक्षात कारण है यह बात सोयम भगवान शिवने मुझे कही है आता है ब्रामहन तुम श्रवण आदी तीनों साधनों का ही अनुस्ठान करो व्याजसी से बारंबार ऐसा कहकर अनुगामियो सहित ब्रह्मपुत्र सनत कुमार परम सुंदर ब्रह्मध हम को चले गए इस प्रकार पूरुब काल में इस उत्तम ब्रतान्त को मैंने संशेप से वर्णन किया है रिशी बोले सुद्जी, श्रवन आदी तीन साधनों को आपने मुक्ति का उपाय बताया है किन्तु जो श्रवन आदी तीनों साधनों में आसमर्थ हो वह मनुशी किस उपाय से अवलामन करके मुक्त हो सकता है किस साधन भूर्ट से कर्म के दुआरा बिना यतने के ही मोक्ष मिल सकता है